गाइस जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हम लोगों ने टेम्पलेट्स का इस्तेमाल करके यहाँ पर एक क्लास बनाई थी। हमने कहा था कि भाई ये जो टेम्पलेट है इसमें टी डेटा टाइप से हम बड़े आराम से एक कस्टम एरे बना सकते हैं। वो एक फ्लोटिंग पॉइंट पॉइंटर हो सकता है और उससे हम एरे बना सकते हैं हीप में, या फिर वो हमारा कोई इंटीजर एरे हो सकता है, मतलब कुछ भी हो सकता है। हमने टेम्पलेट का पूरा ढंग से देख लिया था। अब यहाँ पे जल्दी से फाइल बना देता हूँ पहले tut sixty five dot C P P, ठीक है। और इसमें मैं डालूंगा boiler plate code. Boiler plate code डालने के बाद इसके अंदर मैं क्या करूँगा कि एक क्लास बनाऊंगा। अभी हम लोग क्या देखने वाले हैं, हम लोग देखने वाले हैं class templates with multiple parameters, यानी कि मल्टीपल पैरामीटर्स वाली क्लास टेम्पलेट्स, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आप लोगों को सबसे पहले एक इसका सिंटेक्स बता दूंगा किस तरह से किया जाता है। अब देखो हमने क्या देखा अभी, हमने ये देखा कि अगर हमें कोई टेम्पलेट बनाते हैं तो हम एक कस्टम डेटा टाइप टी दे सकते हैं। अब मान लो मैं कोई एक ऐसी टेम्पलेट बनाना चाहता हूँ जिसमें मुझे दो डेटा टाइप स्पेसिफाई करने हैं। मान लो मुझे कुछ ऐसा करना है कि दो एरे मेरे बन रहे हैं उस क्लास के अंदर और मैं चाहता हूँ एक इंटीजर एरे बन जाए, एक फ्लोटिंग पॉइंट एरे बन जाए, ऐसा हो सकता है। तो क्या मैं एक से ज़्यादा डेटा टाइप दे सकता हूँ, ये सवाल है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे वही देखेंगे। तो हाँ मैं दे सकता हूँ, और उसका सिंटेक्स कुछ इस तरह से जो कि आप लोगों को समझ में भी आएगा एकदम। यहाँ पर आप इसको क्लास टी वन और क्लास टी टू यहाँ पर ऐसे दे सकते हो। बिल्कुल फंक्शन वाला कंसेप्ट है, जैसे कि फंक्शन में देखा था हमने। और यहाँ पर नेम ऑफ क्लास यहाँ पर आप लिख दो, ठीक है, और अपनी जो क्लास है वो आप बना लो ऐसे, ठीक है। और ये करने के बाद जैसे ही आप ऐसे करोगे तो यहाँ पर आपकी क्लास की बॉडी आ जाएगी, ठीक है। अब बना के दिखाता हूँ क्लास। अब ये तो सिंटेक्स हो गया है, तो हाई लेवल सिंटेक्स लिख दिया मैंने। अब यहाँ पे बना के दिखाता हूँ क्लास। मान लो मेरी क्लास का नाम है माई क्लास, ठीक है, और पब्लिक में डालूंगा इसके दो डेटा मेंबर, डेटा वन और मान लो जो डेटा टू है वो एक कैरेक्टर है, मान लो, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाना चाहता हूँ। मान लो मैंने एक डिस्प्ले नाम का फंक्शन बनाया और मैं इसमें डिस्प्ले करना चाहता हूँ सबसे पहले डेटा वन को और उसके बाद डेटा टू को, ठीक है। तो मैं ये भी कर सकता हूँ, कोई ऐसी इसमें बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। और यह सेमी कॉलन ज़रूर लगा दिया करो क्लास बनाने के बाद। अब ये करने के बाद मैं अगर चाहता हूँ कि ये जो मेरे इंट और कैर हैं ये मैं स्पेसिफाई करूँ टेम्पलेट में, तो यही वाला सिंटेक्स मैं उठा लूँगा और इसको यहाँ पे लगा दूंगा। और यहाँ पे जहाँ इंट लिखा है मैंने वहाँ टी वन लिख दूंगा और जहाँ कैर लिखा है वहाँ पे टी टू लिख दूंगा, ठीक है। तो जैसे ही मैं ऐसे करूँगा तो टी वन डेटा मैंने किया तो ये यहाँ पर आप देखो मेरा जो डेटा वन था वो यहाँ पर जो भी मैं टी वन में स्पेसिफाई करूँगा वो हो जाएगा, और यहाँ पर जो भी मैं टी टू में स्पेसिफाई करूँगा वो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम बड़े आराम से इसको जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका अगर मैं एक आप लोगों को ऑब्जेक्ट बना के दिखाऊं तो आप देखो यहाँ पर कि अगर मैं माई क्लास OBJ बनाऊँ माई क्लास OBJ, और माई क्लास OBJ के बाद मैं यहाँ पर कुछ ऐसे स्पेसिफाई कर दूँ कि भाई जो मेरा माई क्लास बनने वाली है OBJ, उसमें मैं इंट और कैर, जो मेरे डेटा वन डेटा टू है वो इंट और कैर में बनाना चाहता हूँ। अब मैं OBJ डॉट डिस्प्ले अगर कुछ इस तरह से रन कर दूँ, लेकिन उससे भी पहले मैं चाहूँगा कि डेटा वन और डेटा टू मैं सेट कर दूँ, तो मैं एक काम करूँगा कि जो डेटा वन डेटा टू है मेरे, उनका मैं एक कंस्ट्रक्टर बनाऊँगा, ठीक है। और मैं वो कंस्ट्रक्टर कुछ इस तरह से बनाऊँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा माई क्लास, और ये जो फंक्शन होगा ये क्या करेगा, ये जो डेटा वन है ये इसको बराबर कर देगा, ये मेरा अगर इंट है तो टू के कर देगा, और ये मेरा कैर है तो डेटा टू को मान लो ये सेवन ऐसे कर देगा, ठीक है। अभी देखते जाओ यहाँ पर मैं क्या करूँगा। अभी जो डेटा वन डेटा टू है मेरे वो तो कस्टम डेटा टाइप्स हैं, यहाँ पर मैंने इसको कर दिया कुछ इस तरह से। मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर जो मेरा टी वन है टी वन ए और टी टू बी यहाँ पर कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो इसको मैं ए के बराबर कर दूंगा, इसको मैं बी के बराबर कर दूंगा, तो ये फेयर रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से ओ बी जे में वन और सिक्स या फिर सी इस तरह से मैं लिख दूंगा, ठीक है। तो मैं जैसे ही डिस्प्ले को रन करूँगा तो वन और सी यहाँ पर प्रिंट हो गया, देखो यहाँ पर वन और सी प्रिंट हो गया, एक तो ये डेटा वन हो गया। अगर मैं इसको कुछ ऐसे कर दूँ एंडल तो ये अलग अलग लाइन में प्रिंट होंगे, जैसे आप देखो एक वन हो गया प्रिंट, फिर सी प्रिंट हो गया डिस्प्ले फंक्शन से, ठीक है। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर इंट और फ्लोट रखना चाहता हूँ इसको, और मैं इसको मान लो वन पॉइंट एट कर दूँ, तो मेरा यहाँ पर देखो वन और वन पॉइंट एट प्रिंट हो गया, ठीक है। तो मैं इन दोनों डेटा टाइप्स को वेरी कर सकता हूँ, मैं इसको कैर बना सकता हूँ, यहाँ पर कैरेक्टर दे सकता हूँ एक, मान लो मैं कैरेक्टर दे रहा हूँ यहाँ पर कैपिटल सी, तो कैपिटल सी और 1.8 यहाँ पर प्रिंट हो जाएंगे। ये लग्जरी आप लोगों को कभी भी नहीं मिल सकती अगर आप टेम्पलेट यूज़ ना करें। आपको बहुत सारी क्लासेस बनानी पड़ेंगी, परेशानी होगी, लेकिन ये इतनी प्यारी लग्जरी आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं मिलेगी कि आपने यहाँ पर डेटा टाइप स्पेसिफाई किया और अपने मनपसंद डेटा टाइप को कंस्ट्रक्टर को भेज दिया और कंस्ट्रक्टर ने भी फिर वहीं के वहीं हैंडल कर लिया। ये जो एक टेम्पलेट लिखी हुई है ये बहुत सारी क्लासेस के बराबर है। अगर आप इस टेम्पलेट को यूज़ ना करो तो आपको बहुत सारी क्लासेस बनानी पड़ेंगी जो कि डेफिनेटली आप नहीं बनाना चाहोगे, ठीक है। तो इस तरह से, जिस तरह से टी वन टी टू लिखा है मैंने, मैं T three T four T five इसको बहुत सारी कस्टम डेटा टाइप्स से एक्सटेंड भी कर सकता हूँ, ठीक है। कॉमा सेपरेटेड बस वो रहे, मैं यहाँ पर एक जेनेरिक डेटा टाइप भी डाल सकता हूँ, ये क्लास भी हो सकती है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि ये T one T two T three जो है वो मेरे इंट फ्लोट ही रहे, वो एक क्लास भी हो सकती है, मैं क्लास भी सप्लाई कर सकता हूँ। तो हमारे पास बहुत बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पर आ जाती है जब हम टेम्पलेट्स का इस्तेमाल करते हैं। एक बार और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप टेम्पलेट ये जो लाइन लिखते हो, आप यहाँ पर बताते हो कि भाई कुछ ऐसे डेटा टाइप हैं जो कि मैं बाद में स्पेसिफाई करूँगा जब मैं ऑब्जेक्ट बनाऊँगा, तो आप अभी के लिए उसको टी वन और टी टू कह देते हो और उनको टी वन और टी टू एज्यूम करके अपनी पूरी क्लास बनाते हो।
अब ये T one T two int float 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 char float int float float double double float कुछ भी हो सकते हैं। अभी आप कह रहे हो कि इनको टी वन टी टू मान लो, मैं बाद में बताऊंगा क्या है। फिर जब आपने एक बार ये टेम्पलेट बना दी, अब आप बाद में बताते हो कि भाई वो टी वन टी टू को क्या लेना है, ये आपसे सवाल पूछती है टेम्पलेट, कहती है चलो भाई ठीक है तुम कह रहे हो माई क्लास का ओबीजे बना लो, लेकिन मैं क्या लूँ तुम्हारे टी वन टी टू को, यानी कि तुमने जहाँ टी वन लिखा है वहाँ क्या भरना है, जहाँ तुमने टी वन लिखा है वहाँ कैर भर दूंगा, जहाँ टी टू लिखा है वहाँ फ्लोट भर दूंगा, ऐसा कंपाइलर बोलता है आपको। इनफैक्ट आप कंपाइलर को बोलते हो यार यहाँ कैर भर दो या फ्लोट भर दो, इस तरह से आप स्पेसिफाई कर देते हो, टी वन टी टू में ही चले जाते हैं कैर और फ्लोट, और आपकी क्लास जो है जहाँ जहाँ टी वन लिखा है वहाँ कैर, जहाँ जहाँ टी टू लिखा है वहाँ फ्लोट लिख के तैयार हो जाती है, ठीक है। और आपका जो प्रोग्राम है वो बिल्कुल उसी तरह काम करता है जिस तरह से वो काम करता अगर आपने कैर और फ्लोट यहाँ लिखा होता। बस आपको लग्जरी ये मिलती है कि ये जो कैर और फ्लोट है वो अब आप स्पेसिफाई कर रहे हो सिर्फ एक टेम्पलेट बना के। आप फ्लोट फ्लोट भी कर सकते थे, आप इंट फ्लोट भी कर सकते थे, आप डबल फ्लोट भी कर सकते थे। तो एक लग्जरी आपको मिल गई यहाँ पर, आपने बहुत कम लिखकर बहुत ज़्यादा अचीव कर लिया, एक तरह से हम ये कह सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से आप लोग जो है कॉमा सेपरेटेड इसको रखते हुए और बड़े आराम से बहुत सारी कस्टम डेटा टाइप इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा कि किस तरह से हम लोग कस्टम डेटा टाइप जो है हमारे एक से ज़्यादा वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको बोलूँगा यहाँ पर एक, एक हेडिंग सी डाल देता हूँ और फुल कैप्स में डालूंगा और मैं लिखूँगा class templates with multiple parameters, ठीक है। वन पैरामीटर हो सकते हैं, ठीक है, वन हो सकते हैं, टू हो सकते हैं या मोर देन टू हो सकते हैं। और यहाँ पर मैं कॉमा सेपरेटेड भी लिख सकता हूँ, मल्टीपल कॉमा सेपरेटेड, और कॉमा सेपरेटेड आप इसको दो पैरामीटर्स को यहाँ लिख देता हूँ यार कॉमा सेपरेटेड और डॉट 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 लिख देता हूँ, क्योंकि यार समझ में आना चाहिए जब आप इसको पढ़ रहे हो ना कोड को, तो बाद में भी समझ में आना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो। ये जो टेम्पलेट्स का कॉन्सेप्ट है ये आपको अगर नहीं आता है समझ में तो आप एस टी एल यूज़ नहीं कर सकते। एस टी एल एक बहुत बड़ी पावर है सी प्लस प्लस के अंदर। अगर आपने इसको सही से समझ लिया तो आपने एस टी एल का जो शक्तियाँ हैं, ऐसा समझ लो जो एस टी एल है वो अल्टीमेट शक्ति है, ठीक है। उस शक्ति को इस्तेमाल करने के लिए आपने ये सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये यार इसको सीखो, प्रोग्राम बनाओ, दो तीन अपनी क्लासेस भी लिखो आप, ज़रूरी नहीं है कि उसमें आप डेटा वन डेटा टू लेके डिस्प्ले कराओ, थोड़े addition subtraction dot product cross product कुछ नया करके आप देखो, उससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा।
सो गाइस आई होप कि आप लोग को ये समझ में आ गया टेम्पलेट का कॉन्सेप्ट। सारा कोड मैं डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। और कभी-कभी मुझे थोड़ा टाइम लग जाता है, जैसे आज मैंने वीडियो अपलोड किया मान लो दो बजे, तो यार थोड़ा कुछ घंटे दिया करो मुझे। मैं कभी-कभी थोड़ा लेट डालता हूँ जानबूझ के कोड, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग टाइप करें कोड, और टाइप ही करो यार पहले कोड। बाद में अगर कोई दिक्कत आती है तो आप जा सकते हो साइट पे। साइट पे मैंने काफ़ी चीज़ें हैं, आप देखो, आप एक्सप्लोर नहीं करते हो यार। एक तो सब कुछ नोट्स वगैरह यहाँ पर आप लोग को मिल जाएंगे रिवीजन के लिए, बहुत अच्छा मसाला यहाँ पे पूरी साइट पे पड़ा हुआ है, यूज़ करो इसको आप। कोड सारा है यहाँ पे, क्लिक करके कॉपी करो और काफ़ी अच्छा लर्निंग एक्सपीरियंस है, आप यहाँ से भी पढ़ सकते हो, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा यार, लाइक ज़रूर कर दिया करो वीडियो को, आप में से कई लोग लाइक नहीं करते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप इंस्टाग्राम वगैरह पे इसको स्क्रीनशॉट लेके शेयर करोगे तो special thanks from my side. मैं सारी की सारी स्टोरीज़ जितने भी लोग टैग करते हैं इंस्टाग्राम स्टोरीज़ में, उनको वापस से मैं अपनी स्टोरी पे लगाता हूँ। तो अगर आप ऐसा करते हो तो मुझे टैग ज़रूर करना अगर इंस्टाग्राम पे शेयर करते हो तो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.